हाई गाईज है यूर फोन इस रिंगिन है यूर फोन इस रिंगिन हाँ बोल का है मैं माउंट एफरेस्ट पे फाई जी का नेटों चेक करने आया हूँ टावर लग गया ना फाई जी का हाँ ओविसली घर पे बैठा हूँ नहीं मेरा मतलब था कि क्या कर रहा है बस दलगों और कोफी पी रहा हूँ हाँ मेरा छोड़ तू बता तू क्या कर रहा है अरे मैं वीडियो बना रहा हूँ तू हमेशा वीडियो बनाते वक्ती क्यों परेशन करते है क्या कुछ भी एक बात बोल हाँ बोल जल्दी वीडियो बनाने के लिए होना पड़ता है consistent हाँ हाँ तु कहा है consistent तुछे पता है ना मैंको कितने पाम होता है जाने देना आप क्यों मुझ खुलवा रहा है हाँ ठीक है चल रख देख उस दिन तूने मेरा विकेट लिया था आज मैंने तेरा ले लिया हाँ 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 गाइस देख नीज और वाचिंग टेकवश्ता चैनल आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है अपिसोड नमबर टू में तू बिना करिस्ट देरी के शुरू करते है So guys, यहाँ पर पहले खबर की बात करें तो Redmi K30, Poco X2 जो इंडिया में बन करके आया था उसका एक lighter variant बहुत ही जल्दी चाइना में launch होने वाला है जो Redmi K30i के नाम से आएगा और यह around 16-17,000 के बीच में आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर 48MP के साथ camera आपको primary sensor मिलेगा जो quad cameras होंगे और यहाँ पर आपको Mediatek 800 का कोई processor देखने मिलने वाला है So guys, यहाँ पर WhatsApp की तरफ से खबर आ रही है जहाँ पर WhatsApp करने वाला upgrade आपका video chat जहाँ पर आप एक साथ 8 लोग के साथ video chat कर पाएंगे यह अभी भी beta testing में है जल्द से जल्द यह update push हो सकता है So guys, Samsung से खबर आ रही है Samsung लेकर आने वाला अपना 600 megapixel का camera 600 megapixel का camera अपने smart phones में Samsung लेकर के आएगा अगर बात करें यहाँ पे तो एक human eye की capacity होती है 576 megapixel की और Samsung अपने 600 megapixel के camera पे काम करना शुरू करने वाला है और बहुत ही जल्दी आपको यह Samsung के phones में देखने मिल सकता है So guys, यहाँ पे Fortnite के तरफ से खबर आ रही है जहाँ पे Fortnite Play Store में available हो चुका है जहाँ पहले आप लोगो Epic Games की website से जाकर कि यह पूरा game download करना पड़ता था लेकिन अब यहाँ पे 107MB का कुछ पहले download होगा और जब game शुरू करेंगे उसके बाद आपको कुछ 7GB का download करना पड़ेगा बहुत जादा है 7GB लेकिन अब Fortnite Play Store में available हो चुका है So guys, यहाँ पे Facebook के तरफ से कबर आ रही है जहाँ आपे Facebook successfully Jio में stakes acquire कर चुका है 43,574,000 करोर का stake acquire किया है Facebook ने Jio में तो यहाँ पे अगर बात करें तो उन लोग को डील होई है कि Indian Small Business के लिए यह ऐसा कोई प्रोग्राम रन करने वाले है जहाँ पे यह लोग सब Jio Mart में available हो जाए छोटे किराना शॉप्स से ले करके जो भी छोटे छोटे बिजनेस है उन लोग को यहाँ पे टारगेट करके यह एक बिजनेस दील कर चुके है So guys, यहाँ पे Realme X3 Super Zoom यह स्मार्टफोन लिस्ट हो चुका है और उसी के साथ यहाँ पे आप लोगों को NFC का भी सपोर्ट देखने को मिलने वाला है यह इंडिया में वैसे NFC हम लोग बहुत कम यूज़ करते है लेकिन एक कूल फीचर होगा यह एक फ्यूचर से फोन हो जाएगा जहाँ पे आपको NFC का भी सपोर्ट देखने को मिलने वाला है वन प्लस की तरफ से खबर आ रही है और मैंने आपको लास्ट एपसोड में बताया था कि वन प्लस एट सीरीज की इंडिया प्राइसिंग बहुत कम होने वाली है और बहुत ही जल्दी आने वाली है तो यहाँ पे प्राइसिस अविलेबल हो चुकी है जहाँ पे वन प्लस एट सीरीज की वन प्लस एट स्मार्टफोन यहाँ पे 6128 आपको 42,000 के राउंड मिलता है फिर 8 प्लस 128 आपको 44,000 के राउंड कुछ मिलता है 44,999 और उसी के साथ वन प्लस एट प्रो की कुछ स्टार्टिंग रेंज है जहां पर आपको 55,000 का ये phone कुछ मिलता है और 60,000 तक जाता है तो guys यहां पर OnePlus Wireless Z ये भी earphones OnePlus ने launch कर दिये है और India pricing इसकी सिर्फ 2,000 रुपए है तो ये भी कमाल है बहुत ही budget friendly ये OnePlus लेके आ है इस बार So guys Realme Buds Wireless ये आपको इंडिया में कुछ 1700-1800 के price range में देखने को मिल रहा है अभी और उसी के साथ यहां पर इसका pro version भी आने वाला है जहां पर आप लोग को audio quality और बेटर देखने को मिलने वाली है और उसी के साथ यहां पर आपको type C charging port देखने को मिलेगा So guys यहां पर OnePlus 8 series में display issues देखने को मिल रहा है जहां पर बहुत लोग जो यहां पर review कर रहे है उन लोगो green tint का issue देखने को मिल रहा है जहां पर यह लोग जब brightness बहुत कम कर लेते हैं तब यहां पर green tint देखता है और जहां पर कब बाहर जाते है जहां पर low light condition होती है वहां पर green tint का issue बहुत देखने को मिल रहा है OnePlus तक यह बात पहुचे तो OnePlus ने कहा कि यह बहुत ही जल्दी solve हो जाएगा लेकिन इंडिया में आने से पहले OnePlus अगर यह solve कर ले तो बहुत अच्छा होगा OnePlus 8 series के लिए pop-up box देखने को आपको मिल रहा है जहां पर आपको 1,000 रुपीज extra देने पड़ रहा है पर unit के लिए जहां पर 8128 जो है 8 plus 128 GB का variant जहां पर 44999 का यह मिलता है लेकिन pop-up box के साथ यह 45999 का मिलेगा और उसी के साथ यहां पर pop-up box के अंदर आप लोगों को Bluetooth wireless headset जो bullet wireless headset है OnePlus के वो देखने को मिलेंगे और उसी के साथ एक back case भी देखने को मिलेगी So guys यहां पर Redmi Note 9 जो मैंने आप लोगों बताया था कि आने वाला है यह बहुत ही जल्दी आने वाला है यह 30th April को यहां पर launch होने वाला है globally तो इसकी pricing वगएरा भी आएगी और में तक हम लोगों को इंडिया में भी देखने को मिल सकता है So guys यहां पर Xiaomi ने अपने Mi Pay application में कुछ features add-on कर दिये है जहां पर आप घर बैटे-बैटे गोल्ड को purchase और sell कर सकते हो इस application के थ्रूप So guys IQ 3 जो यहां पर smartphone इंडिया में launch हो चुका था The Snapdragon 865 के साथ जो best processor है flagship का जहां पर आपको यह company ने GST बढ़ने के बावजूद भी price cut दे दिया है जहां पर यह phone अभी 3499 शुरू होगा जो 4G variant है और जो 5G variant है जो 12-256 है वो आपको 4499 में देखने को मिलेगा So guys वीडियो पसंद आएगी तो like कर देना और share करना अपने दोस्तों के साथ अपने family के साथ जो tech lever है जो tech savvy है उन लोगों को ऐसी वीडियो बहुत पसंद आएगी और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है तो सब्सक्राइब कर लीजे चैनल को और यहां पर bell icon भी दिखेगा उसको भी दबा लीजे तो मेरी video notifications आप लोगों को मिलती रहेंगी उत्ले तर में से लोग डी आउपствен पर लोगों and गड़ शारूरी ओूरूरी आपोताइब आएएवर नचे वीडियो लोगों की डिजे उताल